दोस्तों, RAS Study Circle में आपका स्वागत है। आज जो हमारी क्लास होगी वो ये होगी कि ग्रेजुएशन यानी जो स्नातक कर रहे हैं या जिन्होंने अभी ग्रेजुएशन की है उन लोगों को आरएएस की तैयारी किस प्रकार करनी चाहिए, क्या रणनीति अपनानी चाहिए और किन चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए। तो आज जो हमारी क्लास होगी वो बेसिक इन मुद्दों पर आपके होगी कि जो ग्रेजुएशन में जिन्होंने अभी जैसे ट्वेल्थ की है, रिजल्ट आया आप सभी ने देखा, या जो अभी फर्स्ट ईयर में जिन्होंने एग्ज़ाम दिया है फर्स्ट ईयर का, या जिन्होंने सेकेंड ईयर का दिया है, या जिन्होंने फाइनल ईयर का दिया है, ठीक है ना, तो उन लोगों के लिए क्या रणनीति होनी चाहिए जो कि एग्ज़ाम को क्लियर करने के लिए आवश्यक है। तो अपन बात इस पे करते हैं आपके, तो क्या स्ट्रेटजी अपना सकते हैं ये लोग। तो देखो, सबसे पहले अपन बात करते हैं कि जो लोग ग्रेजुएशन में है वो लोग किस तरीके से तैयारी करें। हालांकि जिन्होंने अभी स्नातक की है उनके लिए भी यही स्ट्रेटजी है, दोनों के लिए सेम है आपके। स्नातक के दौरान या अपन कह सकते हैं कि स्नातक के तुरंत बाद जो है आपके ग्रेजुएशन के तुरंत बाद क्या स्ट्रेटजी, क्या रणनीति आपको अपनानी चाहिए। इसमें जैसे कई बार आप लोगों के मन में ये विचार आता है कि हमें बेसिक तैयारी करनी चाहिए और लोग जो है हमें उसी कोचिंग में जाना चाहिए जहां पर हमारा बेसिक क्लियर करे, ठीक है। सबसे पहला मुद्दा यही आता है, पेरेंट्स का भी यही आता है, और जो स्टूडेंट जो आपके अभी जिन्होंने तैयारी शुरू की है या जिनका सपना है कि हम आरएएस बने ग्रेजुएशन के दौरान, तो उन लोगों के मन में जो सबसे पहला सवाल आता है वो ये है कि बेसिक की तैयारी होती है या नहीं है। अब ये जो बेसिक है इसकी डेफिनेशन क्या है, मतलब इस बेसिक का अर्थ क्या है। आप लोगों ने देखा होगा कुछ लोग बेसिक का अर्थ ये लगाते हैं कि हमें एनसीईआरटी पढ़नी है या राजस्थान बोर्ड की किताबें पढ़नी है, और उसमें चाहे वो टॉपिक सिलेबस में हो या नहीं हो वो सारी चीज़ वो लोग पढ़ते हैं, जबकि उसका इस एग्ज़ाम के हिसाब से कोई ज़्यादा वैल्यू नहीं है। अब आप जैसे ज्योग्राफी की बात करते हो तो इलेवेंथ में ह्यूमन ज्योग्राफी है, मानव भूगोल है। अब आप पढ़ते हो विश्व की जनजातियाँ कौन सी है, कहाँ पे है, आपके विश्व में जो परिवहन ट्रांसपोर्टेशन है वो कैसे हो रहा है, तो वो अपने सिलेबस में ही नहीं है, तो वो अपन वो बेसिक चीज़ें पढ़ी हुई हमारे किसी काम की नहीं है।
इसी तरह दूसरे सब्जेक्ट में भी खूब सारी चीज़ें हैं, साइंस की किताबों में खूब सारी चीज़ें हैं जो आपके सिलेबस का पार्ट नहीं है। तो फिर इस बेसिक का अर्थ क्या होता है, पहली बात तो ये। तो देखो हमारे जहाँ पे RAS Study Circle की बात है तो हम लोग बेसिक का अर्थ जो है हमारा थोड़ा अलग है। बेसिक का अर्थ ये होता है कि मैंने आप लोगों को पढ़ाते दौरान अगर शब्द यूज किया है पर्वत, तो मैं इस पर्वत को आप लोगों के पहले डिफाइन करूंगा कि पर्वत है क्या। यानी मैं कोई भी शब्द का प्रयोग करूंगा, मैंने कोई शब्द क्रांति यूज किया, मैंने कोई शब्द आंदोलन यूज किया, तो मैं एक लाइन में कम से कम आप लोगों को ये तो समझाऊंगा कि क्रांति होती क्या है या आंदोलन होता क्या है, ठीक है ना। तो जो शब्द, जिन शब्दों का इस्तेमाल टीचर करता है आपको पढ़ाते दौरान, तो वो पहले उस शब्द की परिभाषित करे, उस शब्द को डिफाइन करे कि भैया इस शब्द का ये अर्थ है, तभी तो आप समझ पाओगे। ये होता है बेसिक क्लियर करना। बेसिक क्लियर करना सिर्फ एनसीईआरटी पढ़ना या आरबीएससी की किताबें पढ़ना ही नहीं होता है, ठीक है ना। तो हमारी जो क्लास होती है उसमें हम बेसिक साथ लेके चलते हैं, और जो व्यक्ति इंटरव्यू तक पहुंचा हुआ है उसके भी वो क्लास उतनी ही यूजफुल होती है जितनी कि जो अभी जिसने तैयारी शुरू की है, क्योंकि कई बार ये चीज़ें उसके भी क्लियर नहीं होती आपके। तो कहने का अर्थ ये है कि अगर मैंने कोई भी वर्ड यूज़ किया है, जैसे कॉन्टिनेंट यूज़ किया है, महाद्वीप, मैंने अगर कोई यूज़ शब्द किया है खाड़ी, और मैं देखता हूँ कि इसको इंग्लिश में तो तीन तरीके से कहते हैं, बे कहते हैं, गल्फ कहते हैं, क्रिक कहते हैं, तो मैं इन तीनों की डेफिनेशन आप लोगों को बताऊंगा कि इनका अर्थ क्या होता है। तो बेसिक का अर्थ तो ये होता है आपके, ठीक है ना। अगर मैं कोई शब्द यूज कर रहा हूँ दर्रा, या इसी तरह इकोनॉमिक्स में कोई टर्म्स यूज कर रहे हैं टीचर, या अगर मान लो संविधान ही पढ़ा रहे हैं, तो वो पहले तो ये बताएंगे कि संविधान होता क्या है, संविधान को कैसे परिभाषित करें हम, ठीक है, संविधान क्या है, क्या ये सबसे सुप्रीम लॉ ऑफ कंट्री है, ठीक है, या लीगल डॉक्यूमेंट्स है। तो हम उस बेसिक से शुरू करते हैं, तभी आपको पढ़ाते हैं, तब चीज़ें आपके समझ में आती है आपके, नहीं तो नहीं आती है चीज़ें समझ में, ठीक है ना। और हो सकता है कि उन किताबों में भी इन चीज़ों को हर एक शब्द को परिभाषित शायद ना किया हुआ हो, तो फिर तो आपका बेसिक क्लियर हुआ ही नहीं। लेकिन स्टूडेंट क्या करते हैं, छः से सात महीने एनसीईआरटी कई जगह कोचिंगों में पढ़ाते हैं और फिर भी उनके बेसिक क्लियर नहीं होता, ठीक है ना। तो इनसे और वो वो चीज़ें पढ़ लेते हैं जो सिलेबस का पार्ट ही नहीं है। तो बेसिक का अर्थ ये नहीं है, ठीक है ना, कि मैं आपको साइक्लोन पढ़ाऊँ, चट्टाने रॉक्स पढ़ाऊँ, ये बेसिक नहीं है। बेसिक का मतलब ये है कि जो सिलेबस के टॉपिक है, मैं आप लोगों को उन टॉपिक के जो भी चीज़ें हैं, जो भी एस्पेक्ट है, उन हर एक पे चर्चा करूं और वहाँ पे जो भी शब्द का प्रयोग करता हूं उसको मैं परिभाषित करके आप लोगों तक उन चीज़ों को पहुंचा सकूं, वो होता है बेसिक क्लियर करना।
तो अब आपके ये चीज़ें तो समझ में आ गई होगी कि बेसिक का अर्थ क्या होता है, ठीक है। तो पहली चीज़ तो ये है कि बेसिक हमें, अगर आपके मन में ये प्रश्न उठता है कि तैयारी करने के लिए हमें बेसिक चीज़ों से शुरुआत करनी चाहिए, तो बेसिक चीज़ों का अर्थ तो ये होता है, ठीक है ना। और अगर आप उस तरीके से बेसिक चीज़ों को पढ़ोगे तो हो सकता है कि आपके बेसिक कभी क्लियर ही ना हो, क्योंकि सारे लोग एनसीईआरटी पढ़ते हैं, यूपीएससी की तैयारी करते हैं वो, लेकिन आज तक उनका बेसिक क्लियर नहीं है, ठीक है। कारण क्या है? क्योंकि वो उस तरीके से चीज़ों को शायद पढ़ नहीं पाते हैं या समझ नहीं पाते हैं, तो ये एक सबसे बड़ी दुविधा है, ठीक है, पहली चीज़। दूसरी चीज़, अगर आप लोगों के लिए हम लोग अगर तैयारी की बात करते हैं तो किस तरीके से हमें क्या रणनीति अपनानी चाहिए, तो देखो आप लोग अगर तैयारी कर रहे हो, जिनके पास दो साल है अभी या तीन वर्ष है अभी एग्ज़ाम देने के लिए, ठीक है, तो एक तो वो लोग है, एक जिन्होंने ग्रेजुएशन किया है उनके पास भी आप ये मान के चलोगे दो वर्ष है, तो आपके जो अंतिम वर्ष में पढ़ रहा है आपके स्नातक में, एक तो वो स्टूडेंट और एक जिन्होंने अभी स्नातक की है। और आप जैसे तीन साल के कोर्स में प्रवेश लेते हो तो करवाते क्या है, वापस वही दोबारा आपको कोचिंग उसी क्लास में बिठाते हैं, तो फिर आपके वैसे ही कुछ चीज़ें होनी है नहीं। तो तीन साल का कोर्स का अर्थ ये तो बिल्कुल ही नहीं है कि आप एक ही कोर्स को तीन बार पढ़ो, ठीक है ना। तो आपको उन चक्करों में नहीं पढ़ना है। और एक होता है आपके जो तीन वर्ष तक तैयारी करता है फर्स्ट ईयर से लेके, एक वो है जिसने अभी ट्वेल्थ पास ही की है आपके अभी, ठीक है ना, और एक वो है जो स्नातक के अंतिम वर्ष में अध्ययनरत है, ठीक है। और ये लोग वो है जिन्होंने जो फर्स्ट ईयर में है आपके या सेकंड ईयर में, इन लोगों के लिए। तो अब अपन बात करते हैं कि ये लोग किस तरीके से चीज़ों को करें। तो देखो, आपको सबसे पहले तो जो बेसिक बुक्स लानी है, जो हम लोगों ने बता रखी है, आपके सर ने भी, टोलिया सर ने भी एक क्लास में बता रखी है आपको कि कौन सी किताबों से प्रश्न आते हैं, तो वो बेसिक बुक्स जो है वो आपको ध्यान रखनी है। बुक लिस्ट पूरी दी हुई है आपके। और बेसिक बुक से अब आपको, क्योंकि आप तो अभी तैयारी शुरू ही की है तो आपको तो ये चीज़ें समझ में आएगी नहीं, ठीक है ना। बेसिक बुक्स में भी कई सारी चीज़ें ऐसी है जो बहुत ज़्यादा आपकी लैंग्वेज भी उनकी ऐसी है कि वो आपके बिल्कुल ही समझ में नहीं आती है, तो फिर आप कैसे तैयारी करोगे, ठीक है। तो आप लोगों को सुनते हुए पाओगे कि एनसीईआरटी पढ़ो, तो एनसीईआरटी में मैंने कहा कि बेसिक तो सारी चीज़ें वहाँ भी क्लियर नहीं होती है, ठीक है। तो इस वजह से आपके क्लासेज की इम्पोर्टेंस रहती है व्यक्ति के जीवन में कि हम कोई भी पर्टिकुलर ऐसी क्लास ज्वाइन करें जहाँ पे हमें बेसिक कॉन्सेप्ट से लेकर और एग्ज़ाम ओरिएंटेड चीज़ें पढ़ाई जाए आपके यहाँ से लेकर और जो एग्ज़ाम में पूछी जाती है वो चीज़ें।
सामग्री तक आपको पहुंचाया जाए, ठीक है ना। तो वो होती है बेसिक तैयारी। और यहाँ पे एक इंस्टीट्यूट की भूमिका रहती है आपके, बाकी आप सभी जानते ही हो किस तरह से क्या चीज़ें होती है, ठीक है ना। तो हम लोग आप लोगों के लिए इस पर जोर देंगे कि आपको जब भी पढ़ाए, जो भी शब्द का प्रयोग करे वो आपको समझ में आए, ठीक है ना। और फिर उसके बाद उसी टॉपिक के उन सब एस्पेक्ट्स को आप लोगों तक डिलीवर किया जाए, जिससे कि आपके एग्जाम में प्रश्न सही हो सके और आप जिसी किसी भी भाषा में अगर प्रश्न पूछा जा रहा है तो आप उसका हल कर सको, ठीक है ना। तो इस चीज़ को हम ध्यान में रखकर तैयारी करवा रहे हैं। तो पहली चीज़ तो ये है। तो अब आपको लग रहा है कि अभी से हमें क्या करना चाहिए, तो अभी से आपको ये करना चाहिए कि आप कोई भी, मैं मैं ये नहीं कह रहा हूँ, आपको जो भी ठीक लगे, जहाँ पर भी आप वीडियो अवेलेबल है सभी लोगों के यूट्यूब पे, डेमो क्लासेज अवेलेबल है, तो आप उन चीज़ों को देखो। जो चीज़ आपको लगे सबसे सटीक कि हाँ ये चीज़ मुझे समझ में आ रही है, इसकी भाषा टीचर की मुझे समझ में आ रही है, जो पढ़ा रहे हैं वो मुझे समझ में आ रहा है, और ये व्यक्ति साथ में बेसिक चीज़ों को भी बताते हुए चल रहे हैं, तो वो चीज़ आपके काम की। जैसे कई बार आप पढ़ते हो राष्ट्रवाद, भारत में राष्ट्रवाद का उदय, आपने राष्ट्र शब्द की परिभाषा ही नहीं पढ़ी, राष्ट्रवाद की परिभाषा नहीं पढ़ी, और सीधा आप पढ़ते हो चूंकि किताबों में यही लिखा हुआ है राष्ट्रवाद के उदय के कारण, तो फिर आपको राष्ट्र और राष्ट्रीयता, राष्ट्रवाद तो कभी समझ में आएगा नहीं। और अगर एग्जाम में मान लो उसके स्वरूप प्रकृति को आपको अगर पूछ लिया विशेषताएं, तो फिर आप उस प्रश्न को कभी सॉल्व नहीं कर पाओगे। तो मेरा कहने का मतलब ये है कि हमारे यहाँ जो भी हम तैयारी करवाएंगे वो आपको बेसिक चीज़ों को लेकर तैयारी करवाते हैं, बिल्कुल साथ में लेके, और लास्ट में उस लेवल तक आपको ले जाते हैं कि आप उस एग्ज़ाम में बाकी लोगों के साथ प्रतिस्पर्धा कर सको, ठीक है ना। तो ये चीज़ है। अब आपको लगता है कि फिर हमें क्या करना चाहिए, साथ में क्या पढ़ना चाहिए। अभी मान लीजिए कि कोई कोर्स आप लोग नहीं कर पाते हो, ठीक है ना, तो फिर आपको क्या करना चाहिए, तो आपको जैसे बेसिक एटलस लेना चाहिए एक तो, उसमें मैपिंग की जो भी चीज़ें हैं, पर्वत पठार मैदान जो हमारे सिलेबस में है, मरुस्थल वगैरह, वो आपको उसमें देखने चाहिए। ऐसे इंडियन ज्योग्राफी में आपको कुछ चीज़ें देखनी चाहिए, तो वो आपको बेसिक चीज़ें समझनी चाहिए। जहाँ पर कहीं पर भी आपको लगता है कि मैं कुछ बुक्स की, जैसे सिक्स से लेके एट तक की सोशल स्टडी जो है आपके, इसकी मैं स्टडी एक कर सकता हूँ, तो वो आपको करनी चाहिए। कम से कम एक दो बार उन चीज़ों को पढ़ लेना चाहिए। आप नाइन्थ और टेंथ की भी बुक पढ़ सकते हो, एस एस टी प्लस साइंस की। लेकिन आप ये ध्यान रखो कि हमारे जो सिलेबस के टॉपिक है, आप आर एस का सिलेबस लो, प्रीलिम्स और मेंस का, और उस सिलेबस के अंदर जो टॉपिक है उन्हीं टॉपिक पर ही आप अपना ध्यान रखो। उसके अलावा बाकी टॉपिक नहीं पढ़ने अगर आप आर एस की तैयारी कर रहे हो तो। अगर हाँ आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हो तो फिर उसके सिलेबस, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन वो आप देखो कि किस तरीके की चीज़ें पूछी जा सकती है, तो फिर आपको वो तैयारी करनी चाहिए, ठीक है ना।
ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि इन्हीं किताबों में से साठ परसेंट प्रश्न आते हैं। लोग आपने सुने होंगे कि एट्टी परसेंटेज क्वेश्चन आते हैं, ऐसा बिल्कुल नहीं है। इनमें से इतने क्वेश्चन नहीं आते हैं, इनमें से सिर्फ बीस परसेंट क्वेश्चन आते हैं, और वो भी तब जब आप लोगों को कुछ बेसिक चीज़ें समझनी हो तो आप समझ सकते हो। सारी बेसिक चीज़ें मैंने पहले ही बताया था कि आप इन किताबों से नहीं समझ सकते हो, क्योंकि इनमें पूरी चीज़ें वैसे नहीं दी हुई है, छोटे-छोटे चैप्टर दिए हुए हैं। और अब तो जैसे कहीं हिस्ट्री वगैरह में तो इस तरह के चैप्टर बिखरे हुए दे रखे हैं कि आपको सारी चीज़ें समझ में ही नहीं आती, ठीक है ना। तो आपको बिल्कुल इन चीज़ों को एक दो बार आप इनकी रीडिंग कर सकते हो इन किताबों की, एसएसटी और आपके साइंस की, ठीक है ना। और सिक्स टू टेन तक की आप कर सकते हो बिल्कुल। और हिंदी में जैसे आपने नवीन व्याकरण की बुक है अपनी राजस्थान बोर्ड की, ठीक है, तो हिंदी में जो व्याकरण की चीज़ें हैं उसमें जो आपको मेमोरी बेस्ड चीज़ें हैं वो आपको साथ साथ में करनी चाहिए। जैसे पर्यायवाची है, विलोम शब्द है, शब्द युग्म है, ठीक है ना, इन चीज़ों पर प्रशासनिक शब्दावली है, ये चीज़ें आप देख सकते हो। बाकी संधि है, उपसर्ग है, प्रत्यय है, शब्द शुद्धि है, वो तो तभी सही होंगे जब आपको संधि के बारे में पूरी जानकारी होगी, ठीक है ना, वो रटने से काम नहीं चलेगा। ऐसी इंग्लिश में आप कुछ चीज़ें हैं जो याद करने की या रटने की है वो आप देख सकते हो साथ साथ में। तो ये आप तैयारी अपनी जारी रख सकते हो। न्यूज़पेपर आपके काम आएंगे नहीं अभी से, ठीक है ना, तो आपको उनको पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। नहीं यहाँ पे कोई ऐसे ओपिनियन बेस्ड चीज़ें चाहिए, आरएस के मेंस एग्जाम में भी नहीं होती है, इंटरव्यू में ज़रूर होती है, तो वहाँ पर भी आपको राजस्थान के बारे में बेसिक पूछे तब वो आप तैयारी करोगे तो अपने आप चीज़ें हो जाएगी। लेकिन अभी से आप अगर न्यूज़पेपर लेकर बैठे हो, आप एग्ज़ाम दोगे चार साल बाद, तो उस न्यूज़पेपर का कोई यूज आपकी लाइफ में अभी नहीं है, ठीक है ना। और आप जो न्यूज़पेपर पढ़ते हो उनमें कोई ऐसी चीज़ होती भी नहीं है ऐसी एनालिटिकल कि आप उन चीज़ों को आपके समझ सको। और मान लीजिए कोई अच्छी चीज़ आती भी है तो आपके जब बेसिक चीज़ें ही क्लियर नहीं है तो आप उन चीज़ों को बिल्कुल नहीं समझ पाओगे, ठीक है। शब्द भू राजनीति दिया हुआ है, आपको पता ही नहीं जियोपॉलिटिक्स होती क्या है, फिर आप उस पेपर को पढ़ते हो तो फिर उस चीज़ का कोई अर्थ नहीं रह जाता। ऐसे ही कोई आर्टिकल आपके इकोनॉमिक्स में है, ऐसे ही आर्टिकल कॉन्स्टिट्यूशन से रिलेटेड है, तो आप उस चीज़ को कैसे समझ पाओगे जब आपको बेसिक चीज़ें ही नहीं पता है। तो पहले हमें इन चीज़ों पर ध्यान देना चाहिए और ये जो करंट वगैरह की चीज़ें ये बहुत बाद में आपके मायने रखती है, ये चीज़ आपको क्लियर रखनी है, ठीक है ना। तो अगर आप तैयारी करते हो अभी तो आपको इन चीज़ों पर आप फोकस कर सकते हो और एक बढ़िया क्लास आप ज्वाइन कर सकते हो और उसमें आपके बिल्कुल टेस्ट होते रहे, बेसिक चीज़ें आपको क्लियर करवाए, उसके साथ सारी चीज़ें चले, तो वो आपके लिए सबसे ज़्यादा बेनिफिशियल है। और ये हम लोग भी करवा रहे हैं RAS Study Circle पे, और अभी आपके नए बैच 16 से शुरू हो रहे हैं, 16 जून से, तो आप फाउंडेशन का बैच ले सकते हो। उसमें आपकी सारी चीज़ें, आंसर राइटिंग, सब चीज़ों पर फोकस करेंगे ताकि आपको कोई दिक्कत नहीं आए। और वहाँ हमारा बेसिक का अर्थ मैंने आप लोगों को बता दिया, हम उस तरीके से आपको बेसिक की तैयारी करवाएंगे। और ये जो कंटेंट है एनसीईआरटी का, आरबीएसई का, ये हमारी क्लास में अपने आप ही आ जाता है, क्योंकि सारे टीचर वही पढ़े हुए हैं पहले और बढ़िया तैयारी की हुई है। आरएस में कहीं न कहीं सबका सिलेक्शन हो रखा है, तो उन्होंने वही चीज़ें पढ़ी थी और उन्होंने जो भी वो चीज़ बोलते हैं किसी टॉपिक के बारे में, तो वो कंटेंट अपने आप ही आता है उनके शब्दों में। इसलिए आपको कोई चिंता करने की आवश्यकता नहीं है, ठीक है। बिल्कुल आप पूरा भरोसा कर सकते हो उस चीज़ पे। जैसे ये वाले जो लोग हैं, इनको क्या करना चाहिए, तो इनको भी स्ट्रेटजी यही अपनानी चाहिए सेम, ठीक है ना, कि हमें ये आपके पहले तैयारी करें, इन चीज़ों को पढ़ें। ये जैसे 2 बार पढ़ते हैं तो आप 3 से 4 बार पढ़ो इन किताबों को, बार बार इनकी स्टडी करो, बेसिक चीज़ें देखो। लेकिन मैंने कहा पढ़ना वही है जो सिलेबस में, इसके अलावा कोई चीज़ नहीं पढ़नी है। आप अब जैसे ट्वेल्थ पास की है, फर्स्ट ईयर में आया है, 2 दिन पढ़ा और कहता है कि सर आंसर कैसे लिखूं। अरे भैया, आंसर लिखना इतना आसान होता तो फिर सारे ही लिख ही लेते। आंसर लिखने की स्टेज तो बहुत बाद में आती है, पहले आपके कॉन्सेप्ट क्लियर होने चाहिए, पहले सारी चीज़ें क्लियर होनी चाहिए, तब आप चीज़ों को कोरिलेट करके लिखते हो तो वो आपका आंसर परफेक्ट होता है। लेकिन आप लोग क्या करते हो, आप लोग ये करते हो कि सीधा ही आंसर लिख लेते हो, एक टॉपिक पढ़ा और उसी को वापस लिखते हो, तो वो आंसर राइटिंग प्रैक्टिस नहीं हुई। वो तो सिर्फ क्या हुआ, मेमोरी चेक करना हुआ कि मुझे कितना याद है, ठीक है ना। तो वो चीज़ें आपको वैसे नहीं करनी। तो ये चीज़ें आपको क्लियर हो गई होगी कि किस तरीके से हम इन चीज़ों को देखें। तो जिन्होंने ट्वेल्थ में जिन्होंने पास की है या जो फर्स्ट ईयर सेकेंड ईयर में है, तो उनको ये बुक जो एसएसटी की है आपके सिक्स टू टेंथ तक की और साइंस की, वो आप पढ़ो और सिलेबस के अकॉर्डिंग पढ़ो, कम से कम 3 से 4 बार पढ़ो ताकि वो चीज़ें आपके दिमाग में बैठे। जहाँ पर भी कहीं पर भी आपको लगता है कि कोई शब्द मुझे समझ में नहीं आ रहे हैं, तो आप जो भी कॉलेज में आप जाते ही होंगे तो आप टीचर, क्योंकि वहाँ पे आपके इन्हीं सब्जेक्ट के मिलेंगे, तो आप उनसे वो चीज़ें डिस्कस कर सकते हो। या कोई आपका सीनियर है जो तैयारी कर रहा है, घर में भी होते हैं भाई बहन, आप उनसे चीज़ों के बारे में पूछ सकते हो, समझ सकते हो, ठीक है। और क्लास ज्वाइन करनी है तो वो आप लोगों के लिए हम लोग प्रोवाइड करवा रहे हैं ऐसी बेसिक चीज़ें, ठीक है, जिससे आप लोगों को सारी चीज़ें अवेलेबल हो जाएगी। बिल्कुल बेसिक के साथ आपको लगेगा भी नहीं कि भाई कोई चीज़ जो है हमारे लिए एक बर्डन है, वैसे बिल्कुल नहीं लगेगी। आपको लगेगा हाँ बिल्कुल हम एक मोमेंटम में चल रहे हैं और हमारी तैयारी ठीक हो रही है, तो वो आप लोगों के लिए यूजफुल रहेगी, ठीक है ना। तो ये बेसिक चीज़ें मैंने आप लोगों को बताई। अभी मैं आप लोगों को किताबें लिखवा दूँ, ये पढ़ो वो पढ़ो, ये वाली ले आओ, लक्ष्मीकांत ले आओ, आप लोगों के अभी समझ में नहीं आएगी, ठीक है ना। आप किताब ला के रख दोगे, फिर उसका एडिशन पुराना हो जाएगा, फिर नहीं लेके आओगे, लेकिन पढ़ नहीं पाओगे, उल्टा आप लोग डबल खर्चा और करोगे, ठीक है ना। या स्पेक्ट्रम ला के घर में रख दी, रमेश सिंह ला के रख दी, अरे क्यों भाई, ठीक है ना। जब आपको चीज़ें अभी आपने शुरुआत ही की है, आपको भाषा ही पकड़ में नहीं आ रही है, तो फिर इन किताबों का अभी कोई यूज आप लोगों के लिए नहीं है जो बेसिक अभी पढ़ रहे हैं। आप लोगों को तो बिल्कुल इन किताबों से थोड़ा सा ध्यान देना है, इनको बार बार पढ़ना है, और जब ये चीज़ें हो जाए या तो तब क्लास ज्वाइन कर लो आप लोग, ठीक है ना, और या फिर आप साथ में जो है अभी तैयारी कर रहे हो तो क्लास ज्वाइन कर लो और साथ में ये टॉपिक भी इन किताबों से देख लिया करो। अगर आपको लगता है कि कोई चीज़ मुझे इससे देखनी चाहिए तो वो आपकी चीज़ें कवर हो जाती है और फिर आपकी परफेक्ट तैयारी होती है। टाइम लगता है इन चीज़ों में, लेकिन आप अगर दो से तीन साल अच्छी मेहनत करते हो तो फिर चांस रहते हैं कि आप भी जो सेलेक्ट हो रहे हैं उन लोगों की कैटेगरी में आ सको, ठीक है। चाहे हिंदी मीडियम का हो चाहे इंग्लिश मीडियम का हो, बेसिक तो ये चीज़ें आपको करनी ही होगी, ठीक है। फिर हम लोग जो स्टडी मटेरियल प्रोवाइड करवाते हैं, क्लास नोट्स जो भी चीज़ें लिखवाते हैं उसको नोट्स फॉर्मेट में लिखवाते हैं, तो वो भी आप लोगों के लिए बिल्कुल ज़्यादा यूज़फुल रहती है। तो फिर आपको ज़्यादा उसमें अपना दिमाग लगाने की आवश्यकता नहीं होती है। दिमाग लगाना है सिर्फ प्रश्नों की प्रकृति को, नेचर को समझने के लिए कि भाई पूछ क्या रहा है और मुझे उसके अकॉर्डिंग लिखना आता है या नहीं है। और प्रीलिम्स में जो क्वेश्चन की भाषा है मैं उसको अच्छे तरीके से समझ कर फिर उस क्वेश्चन को अटेम्प्ट करूं। तो इन चीज़ों पर आपको ज़्यादा फोकस करना चाहिए। क्लियर हो रही है बात आप लोगों के? तो ये सारी चीज़ें आप लोगों को रखनी है ध्यान में, तब जाके अपनी तैयारी होती है एकदम परफेक्ट आरएस वाले, ठीक है ना। सिर्फ ये नहीं कि क्लासों में जाए बैठ गए थैला लेके फिर निकल गए भीड़ के साथ, घर आ गए सो गए, फिर दूसरे दिन वैसे ही, ठीक है ना। क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा उसकी कोई खबर नहीं। ऐसे आरएस की तैयारी बिल्कुल नहीं होती है। आरएस की तैयारी आप बिल्कुल ध्यान दो, एक एक शब्द को पकड़ो, समझ में नहीं आता तो पूछो, और नहीं तो आप बेसिक इन किताबों से देखो और उन चीज़ों को क्लियर करते हुए आगे चलो, तो आपकी आरएस की तैयारी परफेक्ट होती है, ठीक है ना। ये बात बिल्कुल दिमाग में रखनी है आप लोगों को, ठीक है। तो इस तरीके से आप बढ़ोगे तो मुझे लगता है कि दो तीन साल में आप लोग जो भी इन सालों में पढ़ते हैं तो वो बाकी काफ़ी अच्छा कर सकते हैं। और ये जो लोग जिन्होंने अभी ग्रेजुएशन की है और जो अभी सोच रहे हैं कि इस बार जो आरएस की विज्ञप्ति आएगी और उसमें हम अपीयर होंगे, एग्ज़ाम देंगे, तो उनको अभी फटाफट ये चीज़ें एक बार इन चीज़ों को निकालना चाहिए, एनसीईआरटी को या अपनी राजस्थान बोर्ड की किताबों को, ठीक है। आप राजस्थान बोर्ड अब तो एक जैसी होगी तो राजस्थान बोर्ड वाली किताब आप ले सकते हो, और छः से दसवीं तक ही आपको कम से कम दो बार अभी पढ़नी चाहिए, ज़्यादा टाइम नहीं देना चाहिए। दो तीन महीने में आपको ये चीज़ें क्लियर करनी चाहिए, ठीक है। और कम से कम दो बार पढ़ो, फिर उसके बाद आपको लगता है कि क्लास ज्वाइन करनी है तब कर लो। और अगर आप चाहते हो कि अभी करें, हमारे ये साथ में ही कवर हो जाए, तो फिर आप लोग हमसे जुड़ सकते हो RAS Study Circle में, ठीक है। और उसके लिए हम आप लोगों के लिए एक तो हमारे जो दो बैच लेके आए हैं, एक तो ये बैच है, ये प्रीलिम्स का बैच है मरुधर, और ये आपके 16 जून से शुरू हो रहा है। और इस बैच की खासियत क्या है कि इसमें हम प्रीलिम्स वाले जो सब्जेक्ट है उनको प्रीलिम्स प्लस मेंस दोनों के हिसाब से करवाते हैं आपके। जैसे कौन से इतिहास है, भूगोल है, अर्थव्यवस्था है, संविधान है, ठीक है, जो कॉमन है, राजस्थान है, तो वो आपको दोनों हिसाब से करवाते हैं ताकि आपके बाद में ज़्यादा जोर ना पड़े, ठीक है। अब सिंधु घाटी पड़ी है तो सिंधु घाटी में बाकी चीज़ें तो हो गई, धर्म, दर्शन और कला को हम मेंस के हिसाब से करवाते हैं, उसमें से प्रीलिम्स के भी क्वेश्चन मिल जाएंगे और मेंस में भी आपको आंसर राइटिंग में सहूलियत रहे। तो इस तरीके की जो चीज़ें हैं वो आप लोगों को करवाई जाती है। तो ये हमारा प्रीलिम्स का बैच है जो 16 जून से आरंभ हो रहा है आपके, ठीक है ना। क्लास नोट्स जो भी आपके बोर्ड पे लिखवाते हैं उनकी पीडीएफ आपको मिलती है, ए फोर साइज में मिलती है। और जो टीचर कुछ लोग हैं, जैसे मैं खुद ही जो अपना पढ़ाता हूँ, तो वो जो आपके बोर्ड की पीडीएफ है वो आप लोगों को हम प्रोवाइड करवाते हैं, ठीक है। इसी तरीके से ये हमारा फाउंडेशन का बैच है और इसमें हम पूरा आपको कोर्स करवाएंगे प्री और मेंस का, ठीक है। जो फर्स्ट ईयर वाला है उसके लिए भी ये इतना ही यूजफुल है जो अभी आरएस मेंस दे चुका है, वो उसके बराबर हम लाने की इसमें बिल्कुल आपके मेहनत करते हैं कि फर्स्ट ईयर वाला बच्चा मेंस दिए वाले बच्चे के बराबर आ जाए आपके एक साल के अंदर। वो इस तरीके से अपन पढ़ाते हैं उसको, और वो अगर हमारे बताए अनुसार चले, टेस्ट दे, रिवीजन करे, तो वो उस कैटेगरी में आ सकता है, उस बच्चे के बराबर आ सकता है जिसने मेंस क्लियर किया है, ठीक है ना। ये बिल्कुल आप लोगों को करवाएंगे। तो इसमें पूरा आपके प्री कम मेंस का जो है सिलेबस जो है वो आप लोगों को कवर करवाएंगे, साथ में आंसर राइटिंग वगैरह ये सारी चीज़ें जो है वो आप लोगों के लिए अवेलेबल होगी, ठीक है। ये जो हमारा कोर्स है वैसे तो आपके इसकी जो प्राइस है वो ये है, लेकिन अभी हम आप लोगों को ऑफर देंगे तो उसमें आप लोग तीन दिन तक चलेगा, तो आप लोग उसका बेनिफिट उठा सकते हो, ठीक है ना। और ऐसे ही आपके इस बैच की बात है तो ये भी इलेवन थाउजेंड का है, लेकिन इसमें भी जो है तीन दिन हम ऑफर देते हैं। अगर आप लोग उस समय उसको लेते हो तो आप लोगों को एक रीजनेबल प्राइस पे मिल जाता है। तो ये सारी बातें मैंने आप लोगों को बताई, शेयर की कि भैया तैयारी करो, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि आप बिल्कुल अंधाधुंध किताबें इकट्ठी कर ली, ला के घर पे रख ली और आपको वो समझ में ही नहीं आ रही है, आपने सजा के रखी है, तो उसका कोई ज़्यादा यहाँ पे यूज नहीं है। इससे तो बढ़िया है कि आप एनसीईआरटी की किताबें कम से कम दो से तीन बार पढ़ो उसको, और फिर एक बढ़िया क्लास होनी चाहिए जहाँ पे आपकी सारी चीज़ें एग्ज़ाम को क्लियर कराने वाली स्ट्रेटजी के साथ चलने वाले लोग होने चाहिए, तो आपको मंजिल तक पहुँचने में आसानी रहती है। तो मेरे आज कहने का अर्थ यही था सिर्फ कि आप बढ़िया तैयारी करो, बिल्कुल सही तरीके से करो, उसमें आप लोगों को जो भी सपोर्ट RAS Study Circle की तरफ से चाहिए वो आप लोगों को अवेलेबल रहे। ठीक है, थैंक यू।